To ACUPPSC। मेरा नाम वंदना सिंह है। इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि यूपीपीएससी के लिए, यूपीपीएससी 2023 के लिए ANCIENT AND MEDIEVAL HISTORY कैसे प्रिपेयर करें। तो सबसे ज़्यादा परेशान करने वाला portion ANCIENT AND MEDIEVAL HISTORY, इसको कैसे प्रिपेयर करें। और ये वीडियो आपके आर ओ ए आर ओ के लिए भी यूजफुल होगी। आर ओ ए आर ओ में भी आप सेम STRATEGY जो है वो फॉलो कर सकते हैं। ये इंटीग्रेटेड प्रीलिम्स का मेंस कोर्स है ACE UPPSC का, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये प्रीलिम्स कोर्स है और ये डेली आंसर राइटिंग है, तो इस पे व्हाट्सएप और टेलीग्राम करके ज्वाइन कर सकते हैं। और जो प्रीलिम्स है उसमें 2020 कोर्स से डायरेक्ट 93 क्वेश्चन आए थे, नीचे पीडीएफ होगी, वहां वेरीफाई कर सकते हैं। तो देखिए, हम इस वीडियो में दो चीजें डिस्कस करेंगे कि हमें IMPORTANT TOPICS कौन-कौन से जो रेफर हैं, जिनसे ज्यादा, अ, मैक्सिमम क्वेश्चंस आते हैं, बार-बार जिनसे क्वेश्चन रिपीट होते हैं, वो TOPICS हम डिस्कस करेंगे। और कौन सी बुक, इस सिर्फ एक बुक कौन सी है जिसको आप रेफर करें इंग्लिश और हिंदी मीडियम वाले, जिससे आपका जो है ये प्रिपेयर हो जाए। तो चलिए पहले IMPORTANT TOPIC डिस्कस कर लेते हैं, फिर उसके बाद बुक के बारे में बात करते हैं। तो IMPORTANT TOPICS आपके ANCIENT AND MEDIEVAL के ये हैं कि पहला हड़प्पा। हड़प्पा में आप ये देखेंगे कि किसने एग्जिवेट किया है, कि आपका हड़प्पा किसने कराया है, मोहनजोदारो किसने एग्जिवेट किया है, लोथल किसने एग्जिवेट किया है। तो ये सारे जो है एग्जिवेटर्स जो है आप देखेंगे किस रिवर पे है, किस रिवर पे है और कौन से ईयर में एग्जिवेट हुए हैं। जैसे 1921 में हड़प्पा हुआ है तो कौन से ईयर में एग्जिवेट हुए हैं, ये चीजें भी आप डिस्क, अ, मतलब देखेंगे। दूसरा टॉपिक है आपका महाजनपदास। तो महाजनपदास बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप, अ, इसमें कि साउथ में कौन सा है, अ, वेस्ट में कौन सा है और कहाँ कहाँ है, कैपिटल क्या थी, तो ये सारे कौन सा किंग था और ये सारी चीजें महाजनपदास की देखेंगे। दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है मौर्य, अ, मौर्य एंड पोस्ट मौर्य। तो पो-, अ, मौर्य पोस्ट मौर्य जो है वो भी इंपॉर्टेंट, अ, जो है वो टॉपिक है। इसमें जो है अशोका, अशोका की जितनी सारी एडिक्ट्स हैं और ये सारी चीजें जो है इंपॉर्टेंट है, हर बार लगभग क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट टॉपिक है Gupta and post Gupta, Gupta and post Gupta हो गया। फिर books and authors, books and authors very important. ये एंशिएंट और मिडिवल जो है उन दोनों की बुक्स एंड ऑथर जो है आप प्रिपेयर करेंगे। तो ये जो, आ, काफी सारे ये जो TOPICS हैं, आ, एग्जिबिटर ये सब, तो ACE UPPSC का जो कोर्स है उसमें ये सारे आपको शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड होंगे। हार्डली ये 20 या 30 पेजेस के नोट्स होंगे आराम से, तो वहां से ये जो है पूरा कवर हो जाएगा। तो आप ये देख सकते हैं ACE UPPSC के कोर्स है, वहां आपको हड़प, हड़प्पा जो एग्जिबिटर्स हैं वो सारे लिखे हुए हैं, महाजनपदास लिखे हुए हैं, बुक्स एंड ऑथर्स लिखे हुए हैं, सारा कंपाइलेशन है। 20-30 पेजेस में ये सारी चीजें कवर हो जाएगी बिल्कुल लास्ट टाइम रिवीजन के लिए। और ये आपके लिए मतलब मोस्टली जितने सारे क्वेश्चंस हैं, मैक्सिमम क्वेश्चंस हैं, वहां कैटर हो जाएंगे। फिर, अ, दिल्ली सुल्तानेत हो गया, अ, सल्तनत हो गया, मुगल्स, मुगल्स में जो है अकबर, शेरशाह और, अ, जो औरंगजेब है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
इनको जो करना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन पे ही ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। बाकी जो है वॉर, वॉर और ट्रीटी, ये सारी चीज़ें आप जो है देख सकते हैं। बाबर का वॉर ट्रीटी हो गया और ये सब हो गया, ये देख सकते हैं, लेकिन ज़्यादा क्वेश्चन जो है इन पे आते हैं। नेक्स्ट टॉपिक हो गया आपका मराठा। तो ये सारे जो है आठ टॉपिक हैं, ये आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, आप इनको जो है अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिए। मैक्सिमम क्वेश्चन जो है यहाँ से ही आता है। अब नेक्स्ट चीज आती है कि हम बुक कौन सी पढ़ें। तो बुक कौन सी पढ़ें, तो इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम के लिए दोनों के लिए एक एक किताब हम देखेंगे। तो पहले हिंदी मीडियम के लिए देख लेते हैं। तो हिंदी मीडियम के लिए आपको जो सिर्फ एक बुक रेफर करनी है वो है किरण पब्लिकेशन की बुक आती है, किरण पब्लिकेशन की बुक आती है, आप उसको रेफर कर लो, या फिर आप जो है लूसेंट वाली बुक भी जो है वो रेफर कर सकते हैं। किरण पब्लिकेशन और लूसेंट में से कोई भी बुक रेफर कर सकते हैं। इंग्लिश मीडियम वाले क्या करें, इंग्लिश मीडियम वाले जो है लूसेंट जीके रेफर करें, इंग्लिश मीडियम में आती है। लूसेंट जीके में जो आपका ANCIENT AND MEDIEVAL वाला पार्ट है, ANCIENT AND MEDIEVAL वाला पार्ट है, उसको रेफर करें। इसमें आप एक काम ये कर सकते हैं साथ में, देखो प्रीलिम्स तो आपका सिर्फ इसी किताब से हो जाएगा, लेकिन आप एक काम और कर सकते हैं, वो ये है कि तमिलनाडु हिस्ट्री की इलेवेंथ क्लास की एक बुक आती है, उसको आप करें, उससे क्या होगा कि आपका मेंस भी प्रिपेयर हो जाएगा। तो आपका जो है प्रीलिम्स और मेंस जो है वो साथ में प्रिपेयर हो जाएगा। बहुत पतली सी किताब है, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको। तमिलनाडु हिस्ट्री की जो है किताब आप पढ़ लो तो ये दोनों हो जाएगा, क्योंकि अभी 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 आपके पास टाइम है, अच्छे खासे छह महीने हैं, तो ये लूसेंट जी के और ये तमिलनाडु वाली किताब जो है एक साथ हो सकती है। तो आप प्रीलिम्स के लिए तो आप सिर्फ लूसेंट जी के जो है रेफर करिए, लेकिन तमिलनाडु हिस्ट्री कर लेंगे तो आपकी नॉलेज और एनहेंस हो जाएगी और आपको मेंस के लिए भी कुछ ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं होगी। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना प्रैक्टिस के लिए मस्ट है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है मस्ट है। मैंने वीडियो बना रखा है आ, कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है किस किस किताब से करें, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं। एक वीडियो बना रखा है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का कि कौन सी बुक रेफर करें, आप उसको देख सकते हैं। तो बुक जो है इंग्लिश मीडियम वाले आप ये बुक लूसेंट जी के कर सकते हैं, हिंदी मीडियम करें करण पब्लिकेशन या लूसेंट एक कोई भी कर लो। साथ में ये जो है ये प्लस है, मतलब इसको कर लोगे तो अच्छा ही रहेगा तमिलनाडु हिस्ट्री की, मेंस के लिए भी आपके लिए फायदेमंद हो जाएगा। तो अदरवाइज ये बुक जो है इसमें ही लूसेंट जी के में ही इतना ज़्यादा फैक्ट है, उसको ही बार बार रिवाइज करना ये करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। आ, इसका जो समरी है, इसकी समरी जो है पूरा आपको ACPPSC के कोर्स के साथ मिलेगी।
आपको एंशिएंट की पूरी समरी ACPPSC course के साथ मिलेगी। तो ये मैंने अभी बताया था ट्वेंटी थर्टी पेजेस के आपके नोट्स हैं, तो वहाँ से काफ़ी सारी चीज़ें जो है कवर हो जाएगी। तो आप जो है आपको यहाँ लास्ट टाइम रिवीजन के लिए जो है बिल्कुल आपको एक बहुत छोटे से जो है आपके एकदम शॉर्ट नोट्स आपको मिल जाएंगे, तो आप ये देख सकते हैं। अदरवाइज मैंने ये बुक आपको डिस्कस ही कर दी, तो ये आप बुक देख सकते हैं, ये, ये और ये, एंड ये आपका एड ऑन है। कर लोगे तो अच्छा ही रहेगा, मेंस के लिए भी आपको प्रिपेयर हो जाएगा। तो ये जो है ये आप एक एक बुक प्रिपेयर करो, पैनिक होने की जरूरत नहीं है। ANCIENT AND MEDIEVAL में जितने क्वेश्चन हो पाते हैं इट्स गुड, क्योंकि अ, यही है कट ऑफ निकालना है, सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाने, अ, करके आने। तो जितने आप कर रहे हो तो ऑलमोस्ट जो है बाकी लोग, अगर आप सच्चे अच्छे से प्रिपेयर करके गए हो ये चीज़ें, तो जितने आप कर रहे हो तो बाकी लोग भी उतने ही कर रहे हैं। तो अब बहुत अटपटे कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं तो उनके पीछे अपना जो है दिमाग खराब करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अ, जितना ये आप इस बुक से जितना कर लोगे this is more than sufficient. आराम से आपका कट ऑफ निकल जाएगा और आराम से ऐसे इस STRATEGY से आराम से कट ऑफ निकलता है। तो इसमें कोई आपको पैनिक मोड में आने की ज़रूरत नहीं है कि, अ, ये वाला क्वेश्चन कहाँ से आया था, वो वाला क्वेश्चन आया था। ये है कि आप मैक्सिमम जितने जो है क्वेश्चन आप कर पा रहे हो सफिशिएंट है। बुक अच्छे से पढ़ो, उसको अच्छे से तैयार करो, जितने कर पा रहे हो मैक्सिमम क्वेश्चन वो सफिशिएंट है। आप चार पाँच छः सात क्वेश्चन तो इररिलेवेंट ऐसे आते हैं कि आपको कहीं भी नहीं मिलते, तो उनके पीछे भागने की जरूरत नहीं है। जितना आप इस बुक से कर पा रहे हो this is more than sufficient. एक एक बुक लिखी हुई है, कोई भी बुक जो है वो रेफर कर सकते हो। बाकी ये कोर्स की डिटेल है तो आप यहाँ देख सकते हो, प्रीलिम्स, मेंस, इंटीग्रेटेड, तो सारी कोर्स की डिटेल है तो आप यहाँ देख सकते हो। तो मुझे लगता है आई होप, uh, आपको जो है सब कुछ, uh, मतलब STRATEGY क्लियर होगी, IMPORTANT TOPICS की STRATEGY क्लियर होगी और बुक कौन सी रिफर करनी है वो भी STRATEGY क्लियर होगी। अगर आप कोई भी स्टिल कोई डाउट है या किसी और सब्जेक्ट के बारे में आपको STRATEGY पता करनी है कि कौन सी किताब पढ़ें क्या पढ़ें, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स यूज कर सकते हैं और वहां मुझे बता सकते हैं। तो मैं नेक्स्ट वीडियो जो है उस सब्जेक्ट पे आपको, आ, आप उस सब्जेक्ट पे उस पे बन जाएगा। तो आप जो है अपना कोई भी डाउट है, कोई भी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स यूज़ करिए, कोई भी सब्जेक्ट से रिलेटेड या किसी भी चीज़ से, कोई भी आपके प्रिपरेशन से रिलेटेड क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे लिख सकते हैं, हम नेक्स्ट वीडियो जो है उससे रिलेटेड बना देंगे। चलिए, thank you and all the best.